राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। मैं बना रही हूँ शाम का खाना और टाइम हो रहा है लगभग पौने आठ बजे का। तो आपके साथ बहुत सारी होली की रेसिपी मैं शेयर कर चुकी हूँ और रेसिपी तो और भी बहुत सारी हैं, लेकिन मैं सोच रही हूँ कोई ऐसी रेसिपी मिल जाए जो कि बहुत ही इजी से हो और खाने में टेस्टी हो और ऊपर से थोड़े से टाइम के लिए घर में रुकी भी रहे, है ना। तो पकवान सकवान तो गरम गरम ही खाए जाते हैं और ठंडा होने के बाद अच्छे नहीं लगते हैं। कोई ऐसी रेसिपी भी तो होनी चाहिए जो ठंडी होने के बाद ही अच्छी लगे। तो चलिए उड़द की दाल का डब्बा लेके आ गई हूँ। उड़द की सफ़ेद वाली दाल हमें ले लेनी है। यहाँ पे मैंने ये दो कप के जितनी उड़द की दाल डाल ली है, ये छोटे वाला कप है, तो कहने का मतलब ये है करीब ढाई सौ ग्राम के जितनी दाल डाल ली है। ये जो हम दाल लाते हैं ना, बहुत ही बढ़िया वाली क्वालिटी की लाते हैं और इसको साफ़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस बाउल में डाल के अच्छे से इसको रगड़ रगड़ के तीन चार बार धो के पानी में फुलोने के लिए रख दिया है, करीब पाँच से छः घंटे के लिए। तो मैंने तो इसको पूरी ही रात के लिए रख दिया था। देखिए सुबह का टाइम हो रहा है और करीब नौ बज रहे हैं। रात में मैंने इसको आठ बजे करीब भिगो दिया था और अब नौ बजे का टाइम हो रहा है, तो इसको तो भीगे हुए बारह तेरह घंटे हो चुके हैं। चलिए एक दाल का दाना तोड़ के दिखाती हूँ। देखिए बढ़िया से टूट रहा है और ये साइज़ में डबल भी हो रही है। मिक्सी का जार लेके आ गई हूँ और क्या करना है, इस दाल को निकाल के मिक्सी के जार में डाल देना है। तो अच्छे से इसको निचोड़ देना है और थोड़ा बहुत अगर पानी भी चला जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कहने के लिए तो बोलने वाले बोलते हैं कि इसमें बिल्कुल भी पानी डालना नहीं है, लेकिन मैं गारंटी लेती हूँ इस बात की, अगर आप इस दाल के अंदर पानी नहीं डालोगे ना तो ये पिसेगी नहीं बिल्कुल भी, ठीक है ना। चलिए इस मिक्सी के जार में मैंने डाल लिया है और इसका ना एक बढ़िया सा स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। तो क्या करना है, अगर आपको ऐसा लगे ना दाल पिस नहीं रही है, आप उसमें चार से पाँच चम्मच के जितना पानी भी, भी डाल सकते हैं या अपने हिसाब से भी डाल सकते हैं। अगर दो तीन चम्मच में काम चल जाए, मतलब अगर दो तीन चम्मच में चम्मच पानी में काम चल जाए तो इतना डाल ले, ज़्यादा भी डालना पड़े पाँच छः चम्मच के जितना आराम से आप डाल सकते हैं। कहने का मतलब ये है, ये जो घोल है ना कुछ इस तरीके से एकदम फ्लफी और एकदम बारीक पिसा पिसा हुआ होना चाहिए, मतलब दरदरा सा नहीं होना चाहिए, एकदम फ्लफी होना चाहिए। मैंने इसको इतना पीस लिया है कि ये इस जार में ही बहुत ही अच्छे से फ्लफी बन चुका था, एकदम हल्का हो रहा था, ठीक है ना। तो इस जार में मैंने थोड़ा सा ज़्यादा इसको चला लिया था, तो यहाँ पे मुझे हाथों से मेहनत कम ही करनी पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पर थोड़े से टेस्ट के लिए मसाले से डाल देते हैं, थोड़ी सी कसूरी मेथी, थोड़ा सा हींग, थोड़ा सा जीरे के दाने मैंने डाले हैं। और कई दिन से मेरे साथ क्या हो रहा है, दोपहर में मम्मी का फ़ोन आ जाता है या छोटी बहन का यानी गुड़िया का फ़ोन आ जाता है और वो रिसीव भी करना पड़ता है, ठीक है ना। तो चलिए ये काम ऐसा है कि मैं बात करते करते इन काम को कर लेती हूँ। इसको मैंने करीब दो तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया है, बिल्कुल तैयार हो रहा है। जैसे आप एक बाउल में पानी लोगे और थोड़ा सा ये घोल या बैटर यहाँ पे डाल के देखोगे तो ये पानी के नीचे डूबेगा नहीं। देखिए जैसे पानी में जा रहा है ना, एकदम से ऊपर को तैर रहा है और चिकना भी हो रहा है, बिल्कुल तैयार हो रहा है ये। चलिए तो अब हमें क्या करना है, इसको रेस्ट पे छोड़ देना है करीब दस पंद्रह मिनट के लिए या बीस मिनट के लिए, जितना आपके पास टाइम हो।
तो मैंने तो इसको करीब 30 से 35 मिनट के लिए छोड़ दिया है, क्योंकि इसको बनाने के बाद मैंने अपना खाना बनाया था, दोपहर का खाना बनाते हैं जैसे। तो अभी वैसे मैंने खाना खाया नहीं है और मुझे भूख भी बहुत तेज़ लग रही है, तो मैं सोच रही हूँ चलिए पहले मैं इनको तैयार कर देती हूँ। तो कढ़ाई में मैंने डाल दिया है रिफाइंड ऑयल। इनको थोड़ा सा ना ज़्यादा तेल में ही बनाया जाता है, कम तेल होता है तो ये कढ़ाई में नीचे जाके भी चिपक सकते हैं, ठीक है ना। तो क्या करना है, तेल का टेम्परेचर हमें मीडियम रखना है, गैस का फ्लेम भी हमें मीडियम ही रखना है और इस तरीके से स्पेस देते हुए थोड़े कम क्वांटिटी में ये बड़े यहाँ पे डाल देने हैं। तो इनको बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, अगर हम इनको कढ़ाई में बहुत ज़्यादा डाल देंगे तो ये आपस में चिपक जाते हैं। फिर क्या करना है, कोई छोटी स्पून वगैरह ले लेनी है और इनको सेफ्टी से पलटना है और फिर लास्ट में आके इस तरीके से पोनी ले लेनी है और करीब एक मिनट के लिए ये बड़ों के ऊपर पोनी को घुमाते रहना है ताकि ये चारों तरफ से एकदम एक साथ होके सीख सके। तो देखिए कितने बढ़िया ये बड़े बन के तैयार हो चुके हैं। तो ये बहुत ही अच्छे से फूल रहे हैं, इनमें बहुत ही अच्छी सी जाली भी बन रही है। यहाँ पर ये मैंने दो बैच तो बना दिए थे और मुझे ना बहुत तेज़ भूख लग रही थी, तो मैंने क्या किया, कढ़ाई को मैंने ऑफ कर दिया था। मैंने सोचा मैं खाना खा लेती हूँ, बट यहाँ पे मेरे हस्बैंड आ गए तो बोले चल तू खाना खा ले, ये आगे का काम मैं कर लेता हूँ, जो तुझे दिखाना है तूने वो दिखा दिया है। और देखिए इनका दही क्या ना वड़े बनाने का आप तरीका देखिए, क्योंकि मैं तो हाथ से बना रही थी और सभी हाथ से बनाते हैं, लेकिन ये हमेशा काम को करने का कुछ अलग ही तरीका निकाल लेते हैं। और यह है मेरा बेटा, शीशे में ना देख के कैमरे में देख के बाल सेट कर रहा है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने ले ली है यहाँ पर दो स्पून। तो बोल रहे थे सारे के सारे बड़े ना बिल्कुल एक ही साइज़ में बनाऊंगा और तेरे से तो बहुत ही ज़्यादा अच्छे बना के दिखाऊंगा। तो बड़े तो वास्तव में बहुत ही अच्छे बना रहे थे ये। और सेब ना थोड़ी सी आउट भी हो जाती है ना तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जो मेन इसमें चीज़ होती है ना वो होती है कि ये सॉफ्ट बनने चाहिए, जालीदार बनने चाहिए। कहने का मतलब ये है अच्छे से बनने चाहिए। एक बैच को ना साढ़े चार से पाँच मिनट के लिए आपको सेक ही लेना है। मैं आपको एक बार फिर से बता रही हूँ, अगर अंदर से कच्चे रह गए ना तो क्या होता है, इनमें गांठें बन जाती है और वो खाने में अच्छी भी नहीं लगती है। और कच्चे भी इनको उतारना नहीं है, कच्चे कच्चे रह जाएंगे, पानी में जाएंगे तो घुल जाएंगे। तो थोड़ा ना ध्यान से आप इनको सेकिएगा। तो देखिए सारे के सारे बड़े एक ही साइज के हैं, वो बात अलग है, हल्की सी इनमें पूंछ बन रही है <laughs> हो जाता है, इस इस बात को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, नॉर्मली हलवाइयों के साथ भी ऐसा होता है। चलिए तो यहाँ पे सारे ही बड़े बना के तैयार कर लिए हैं और ये जो बास्केट है ना काफ़ी बड़ी है और ये अच्छे से भर चुकी है। यहाँ पे देखिए बहुत ही अच्छे से जाली बन रही है, है ना। तो चलिए ये तो हमारे तैयार हो चुके हैं। अब प्रोसेस आता है इनको भिगोने का। पता है जल्दबाजी में ऐसा मेरे साथ बहुत होता है। ये तेल की कढ़ाई ना बहुत ज़्यादा गर्म हो रही थी और इसकी जो ये कुंदे थे ना ये ये भी बहुत ज़्यादा गर्म हो रहे थे और मैंने इसको दबा के उठा लिया और उस साइड में रख दिया। तो इतनी ज़्यादा गर्म थी कि आप पूछे मत, मेरे बहुत बुरी तरीके से ना हाथ जल गए हैं, बहुत जलन हो रही है।
चलिए करीब डेढ़ लीटर के जितना पानी मैंने रख दिया है और पानी को ना हमें हल्का सा गुनगुना कर लेना है, मतलब गर्म नहीं करना है, गुनगुना कर लेना है, जैसा कि नॉर्मल पानी हम पीते हैं ना, गुनगुना सा करके। एक बड़ा सा बर्तन या फिर इस तरीके से बाउल लेके आ गई हूँ। एक छोटा चम्मच के जितना नमक डाल दिया है। हाथ पे थोड़ा सा नमक लग गया था तो बहुत ज़्यादा जलन होने लगी है। मतलब जल्दबाजी में ना बहुत चोटें खाते हैं हम किचन में अपने, कभी हाथ चल जाता है या कभी ठोकर लग जाती है, मतलब कुछ ना कुछ नुकसान अपनी क्या करते हैं ना बॉडी के साथ करते ही रहते हैं। चलिए ये पानी यहाँ पे डाल दिया है मैंने और ये बड़े यहाँ पे डाल दिए हैं। मैंने थोड़े से बड़े बचा लिए हैं, मेरा मन कर रहा था अब तीसरे पैर की चाय बनाएंगे और बड़े तो हमारे तैयार होंगे नहीं जब तक, तो मैं सोच रही थी कि इनको ना चाय के साथ खाएंगे, बहुत अच्छे लग रहे हैं। मैंने इनको टेस्ट करके भी नहीं देखा है क्योंकि भोग लग जाएगा तभी हम इनका टेस्ट भी कर पाएंगे और मेरा खाने का बड़ा मन कर रहा था। अब जैसे ही बड़े हैं ना, ये बहुत ज़्यादा तैर के ऊपर को आ रहे थे तो इनके ऊपर ना एक प्लेट रख देते हैं ताकि अच्छे से पानी में फूल सके। उनको मैंने करीब दो घंटे के लिए रख दिया है, ठीक है ना। तो दो घंटे में वो बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। यहाँ पे मैंने ये इमली की चटनी बना ली थी। अगर आप इसकी रेसिपी चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, या फिर मैं इस रेसिपी को तो डालने ही वाली हूँ अपने चैनल पे, आप मेरे चैनल पे जाके भी देख सकते हैं। यहाँ पे बड़े देखिए, ये इतने हल्के हैं कि ये बाउल में नीचे नहीं बैठ रहे हैं, ऊपर को उठ रहे हैं। और देखिए अभी घंटा भर ही हुआ है और जो बड़े हैं ना हमारे बल जो है बन के बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। मैंने आपको निचोड़ के भी दिखा दिया है। दही लेके आ गई हूँ और इस दही की रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। आज ही मैंने दिन में ये रेसिपी शेयर की है कि मैं अपने घर में दही को कैसे बनाती हूँ। इस दही को हमें ना फेंट लेना है। करीब मैंने एक लीटर के जितनी दही ली हुई है यहाँ पे। और ये जो बड़े हैं ना, इनको इस तरीके से निचोड़ना है और दही के अंदर डाल देना है। अच्छा, एक चीज़ का आपको और भी ध्यान रखना है, आपको ज़्यादा क्वांटिटी में वड़े नहीं डालने हैं, जितने आपको खाने हैं केवल इतने ही डालिएगा, ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप चाहे तो दही के अंदर चीनी भी घोल सकते हैं और बाद में वड़े डाल सकते हैं अगर हल्का सा ना मीठा फ्लेवर पसंद करते हो, बट हम सिंपल लोग हैं, सिंपल फ्लेवर ज़्यादा पसंद करते हैं। मैंने इसको इसी तरीके से गार्निश किया है। बचपन में ना चाट वाला आता था घर पे और हम खाते थे, तो वो ना इसी तरीके से सजा के दे देता, पहले दही, फिर खटाई, फिर हरी चटनी, फिर थोड़ा सा नमक, लाल मिर्च और थोड़ा सा जीरे वाला या फिर चाट मसाला, ये डालते थे वो, बहुत ही टेस्टी लगती थी। एक वड़ा मैं आपको काट के भी दिखा देती हूँ, क्योंकि ये जो प्लेट है ना अभी भोग के लिए जाएगी, इसके साथ मैं ज़्यादा छेड़खानी नहीं करूँगी, ये मेरी मजबूरी थी आपको दिखाने के लिए, ठीक है ना। तो देखिए कितनी अच्छी इसमें जाली बनी हुई है। तो घंटे भर में ही ये वड़े हमारे तैयार हो चुके हैं। तो चलिए ये काम तो मेरा हो चुका है। अब मैं जा रही हूँ अंदर भोग लगाने के लिए, क्योंकि घर पे कोई भी नहीं है, बच्चे जा रहे हैं होली की तैयारी करने, यानी भगवान जी के कपड़े लेने के लिए। तो मुझे यहाँ पे दही खटाई कुछ कम लग रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था भगवान जी को देने के लिए जा रही हूँ तो अच्छे से इस पे दही खटाई डाल लेती हूँ। और ये दही बड़े खाने में इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगे हैं कि बच्चों ने और मेरे हस्बैंड ने बोल दिया है कि होली के दिन इन्हीं दही बड़ों को बनाना, जो भी गेस्ट आएगा सभी को यही दही बड़े देंगे हम।
अच्छा, बहुत कब ऐसा होता है ना कि हमें अपने हाथ की बनी हुई चीज़ अच्छी लगती है या पसंद आती है, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है जो मुझे अपने हाथ की बनी हुई अच्छी नहीं लगती है खाने में, लेकिन कुछ चीज़ें ऐसी है कोई भी बना के दे दे बहुत ही ज़्यादा सुपर टेस्टी लगती है। बहुत टेस्टी बने हैं, यकीन मानिए आप। काश मैं आपको खिला पाती।